नमस्कार दोस्तों, UPSC Mania में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे एक जून 2020 का द हिंदू समाचार पत्र। उससे पहले हम चलते हैं कल के प्रश्नों की तरफ। कल के प्रश्न हमारे कुछ इस प्रकार हैं। निम्न में से कौन जी सेवन के सदस्य देश हैं? USA, India, China, Italy, Canada, Russia, France, Germany. तो हमने देखा है इसमें यूएसए है, इंडिया नहीं है, चाइना नहीं है, इटली है, कनाडा है, रशिया नहीं है, फ्रांस है, जर्मनी है। तो यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाता है। नागालैंड के गवर्नर कौन है? एन रवि नागालैंड के गवर्नर है वर्तमान में। आरटीआई एक्ट अधिनियम के संबंध में निम्न में से सही कथनों पर विचार कीजिए। यह अधिनियम 2005 में आया था, ये बिल्कुल सही है। ये जम्मू कश्मीर के अलावा समूचे भारत में लागू होता है, ये नहीं है, क्योंकि जब 370 का आर्टिकल 370 जैसे हमारा खत्म किया गया उसके बाद अभी ये पूरे देश पर लागू होता है। आरटीआई का जवाब सार्वजनिक प्राधिकरण को 30 दिन के भीतर न दिए जाने पर अर्थदंड का प्रावधान है, बिल्कुल सही। दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन अर्थदंड लगाया जाता है, जो मैक्सिमम लिमिट इसकी पच्चीस हज़ार हो सकती है। सरकारी गोपनीयता अधिनियम के तहत शामिल सूचनाओं को आरटीआई के जवाब में मना किया जा सकता है, तो बिल्कुल सही है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत जो भी सूचनाएं आती हैं उनको आरटीआई में नहीं दिया जा सकता है, तो सी ऑप्शन सही होता है। ये था हमारा कल के न्यूज़पेपर संबंधित प्रश्नों का डिस्कशन। अब हम चलेंगे आज के समाचार पत्र की तरफ। तो हमारा समाचार पत्र कुछ इस प्रकार है। सबसे पहली खबर है इसमें, stay more vigilant than ever against COVID nineteen threat Modi. तो जैसे कि लॉकडाउन 5.0 स्टार्ट हो गया है, तो ये लॉकडाउन के तो अनलॉक अनलॉकडाउन एक तरह से कह लीजिए आप हैं। तो इसमें मोदी जी ने बताया है कि अगर स्थितियां ढीली की जा रही हैं या रिलैक्सेशन किया जा रहा है, इसका मतलब नहीं कि कोविड नाइन्टीन का खतरा कम हो गया है, बल्कि और ज़्यादा हमको सतर्क रहना पड़ेगा। जैसे क्या बताया गया है, कुछ हेल्थ पैनल्स ने सुझाव दिया है, कुछ मेडिकल एक्सपर्ट्स ने एक हेल्थ पैनल का गठन किया जाए जो सब सेंट्रल और स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मॉनिटर करे और सभी का कॉम्प्रिहेंसिव डाटा कलेक्ट किया जाए, कितने टेस्टिंग हो रही है, कितने लोग जो है पॉजिटिव आए हैं, उनका क्या रिजल्ट है, कितने लोग हैं, उसको पब्लिकली रखा जाए ताकि लोगों को विश्वास में लिया जा सके। और जो है नेशन वाइड लॉकडाउन लगाने के बजाय क्लस्टर स्पेसिफिक रिस्ट्रिक्शंस, यानी कि जहाँ पर केसेस ज़्यादा आए केवल वहीं पर प्रतिबंध लगाए जाएँ और रूटीन हेल्थ सर्विसेज जो है जारी की जा सकती हैं, जैसे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर पे और जो है इन सब मतलब जो मेनली हेल्थ बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे आपका प्राइम पी एच सी है, सी एच सी है, इनको चालू किया जा सकता है। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है amendment and new map tabled in Nepal parliament. तो नेपाल ने जैसा कि आपको पता है 20 मई को नया मैप जारी किया था, जिसमें उसने लिपुलेख को, काला पानी, इन सभी क्षेत्रों को अपने मानचित्र पर दिखाया है। तो उसमें संविधान संशोधन के लिए संविधान संशोधन के लिए नेपाल पार्लियामेंट में नया मैप को शामिल करने की बात की जा रही है। तो अमेंडमेंट उसमें टेबल किया गया है, यानी उसमें लाया गया है, तो हमने बात किया। लेकिन जैसे क्या था, अभी तक लग रहा था कि सभी पार्टीज वहाँ की नेपाल की एक मत पे हैं, वहाँ पे संविधान संशोधन के लिए दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होगी, जिसमें विपक्ष की पार्टियों का भी सहयोग आवश्यक होगा। लेकिन जैसे वहाँ पर एक मधेशियों से संबंधित जो पार्टी है, जो प्लेन एरियाज में नेपाल में रहते हैं, वो अभी स्पष्ट नहीं है कि सम उस पर संशोधन, जो संविधान संशोधन हो रहा है, नया मानचित्र जोड़ा जाएगा वहाँ के संविधान में, उस पर स्वीकृत देंगे या नहीं देंगे, उन्होंने अभी कोई अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया है। तो ये इस चीज़ देखने को मिल रहा है।
अगली न्यूज है SpaceX spacecraft successfully docks with ISS. तो जो space X private news private space agency है, इलॉन मस्क द्वारा स्थापित की गई है यूएसए में, तो उसने एक महारत हासिल किया है। क्या है हम जानेंगे इसके बारे में कि पहली बार किसी प्राइवेट कंपनी ने मानव को अंतरिक्ष में भेजने का महारत हासिल किया है। ये कौन सी कंपनी है? स्पेस एक्स। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। ये कॉमर्शियल स्पेस ट्रैवल की तरफ, मतलब कॉमर्शियल स्पेस टूरिज्म की तरफ एक कदम कह सकते हैं आप, यानी कि जो प्राइवेट कंपनी है, जो भी लोग इच्छुक हैं स्पेस स्पेस ट्रैवल के लिए, उनको घूमने को, मतलब जो भी कॉस्टली पर्सन है, जिनको जो अफोर्ड कर सकते हैं, उनको स्पेस ट्रैवल कराएगी ये। तो इसकी तरफ एक कदम है। Pakistan high commissioner staffers held for spying. तो जो पाकिस्तान का हाई कमिश्नर है भारत में, हाई कमीशन है, उसमें उसके स्टाफ जो है, दो स्टाफ पकड़े गए हैं जासूसी करते हुए। तो उनको कहा गया है आप 24 घंटे के अंदर वो छोड़ दीजिए राष्ट्र हमारा, अन्यथा आपको सज़ा दी जाएगी, जो भी लीगल पनिशमेंट होगी। तो ये चीज़ कहा गया कि मिसयूज़ कर रहे हैं अपनी अथॉरिटी का। तो हाई कमीशन देखिए, सामान्यतः सभी देशों की एम्बेसी होती है, दूतावास होता है, लेकिन जो कॉमनवेल्थ नेशंस के सदस्य देश होते हैं वो एक दूसरे देश में एम्बेसडर के बजाय हाई कमिश्नर होते हैं वहाँ पे। तो पाकिस्तान भी कॉमनवेल्थ का सदस्य है, राष्ट्रमंडल सदस्य है, भारत भी राष्ट्रमंडल सदस्य है, इसीलिए यहाँ पर एम्बेसडर की जगह पे हाई कमिश्नर होते हैं। ये चीज़ ध्यान देने की आवश्यकता है, हमने पहले भी डिस्कस किया था हाई कॉमनवेल्थ नेशन। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है आपकी locust control government ignoring non chemical measures. तो एक हरियाणा के प्रोफेसर हैं, उन्होंने केंद्र, हरियाणा के प्रोफेसर राजेंद्र चौधरी हैं, उन्होंने केंद्र को एक अपना पत्र लिखा है और राज्य के एग्रीकल्चर मिनिस्टर को भी पत्र लिखा है कि गवर्नमेंट तो जो है, जैसे अभी इस बार ही उन्होंने तेलंगाना के एक एग्री ऑर्गेनिक फार्मर वेंकट रेड्डी को पद्म पुरस्कार दिया, पद्मश्री पुरस्कार दिया, क्योंकि वो ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं। लेकिन जो टिड्डों के अटैक से निपटने में जो मेन इनका हथियार है सरकार का, वो केमिकल स्प्रे कर रहे हैं। तो केमिकल स्प्रे से टिड्डे तो मरेंगे ही, साथ में जहाँ पर केमिकल स्प्रे किया जाएगा, जैसे वो लेक में, झील में केमिकल स्प्रे कर दिया जाएगा, वनस्पतियों पर केमिकल स्प्रे कर दिया जाएगा, तो उसका दुष्प्रभाव भी देखने को मिलेगा। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई जहाँ केमिकल स्प्रे इसेंशियल वहाँ करिए, लेकिन जहाँ पे अन्य विकल्प आपके पास उपलब्ध है उनको भी आप ध्यान दीजिए। जैसे कि जो चिंताला वेंकट वेंकट रेड्डी हैं, जो ऑर्गेनिक फार्मर जिनको पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है, उन्होंने कुछ सुझाव भी दिए हैं कि बिना केमिकल के स्प्रे के कैसे टिड्डों को, टिड्डों के अटैक को रोका जा सके, तो उनको भी अप्लाई करने की बात कही जा रही है ये चीज़। तो ये पर्यावरण के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण आर्टिकल हो जाता है। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है आपकी, ये आपका एडिटोरियल सेक्शन, इसके लिए एक वीडियो आपके पास अभी जल्द ही उपलब्ध हो जाएगी। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है Sabarimala temple opens for idol installation. तो सबरीमाला मंदिर में जो नई मूर्ति के लिए, नई मूर्ति की स्थापना के लिए उसको खोला गया है।
तो प्रत्येक वर्ष नई मूर्ति का वहाँ पर इंस्टॉल किया जाता है। तो सबरीमाला टेंपल कहाँ है ये चीज़ हम जानेंगे। ये केरल में है और क्यों चर्चा में रहा है? क्योंकि देखिए यहाँ पे आर्टिकल 14 जो राइट टू इक्वलिटी है और राइट टू रिलीजन है, तो यहाँ पे क्या है, एक प्रथा है कि 10 वर्ष से लेके 50 वर्ष तक की महिलाओं को प्रवेश नहीं किया जाता है, क्योंकि जो वहाँ के ऐसा माना जाता है जो वहाँ के देव हैं लॉर्ड अयप्पा, वो सेलिब्रिटी हैं यानी कि संन्यासी हैं, और ये जो दो दस मतलब उनका ये संन्यास भंग ना हो इसलिए 10 से 50 वर्ष की महिलाओं को वहाँ पर प्रवेश नहीं करने दिया जाता है। तो इसको कुछ कुछ जो है समुदायों ने इसको केस, इसके खिलाफ केस फाइल किया कि ये तो राइट टू इक्वलिटी के अगेंस्ट है, महिलाओं को भी अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता का। और जो उन्होंने जैसे, और दूसरा पक्ष क्या बोलता है कि हमारे धर्म की इस प्रथा का, ये हमारी प्रथा है और प्रथा को जो है धार्मिक स्वतंत्रता भी प्राप्त है। तो इन्हीं के दोनों के बीच में केस फाइल हुआ था जिसमें एक जिसमें जजमेंट दिया गया कि नहीं, महिलाओं को प्रवेश करने दिया जाए। हालाँकि अभी ये केस फिर से रिव्यू पिटीशन इसमें फाइल हो चुकी है और अभी इस पर जजमेंट नहीं आया है। तो सबरीमाला मंदिर इसलिए चर्चा में रहा है। तो हमको इस पर बराबर नज़र बनाए रखना है कि क्या भी निर्णय आगे आते हैं। अगली न्यूज़ है रमेश कुमार में फाइल कंटेम्प्ट प्ली। तो जैसे कि हम आंध्र प्रदेश से संबंधित दो दिन से समाचार पढ़ रहे हैं कि जो एन रमेश कुमार वहाँ के पूर्व स्टेट इलेक्शन कमिश्नर थे, उनको ऑर्डिनेंस के थ्रू उनका कार्यकाल घटा के पाँच वर्ष से तीन वर्ष कर दिया गया, जिसके तहत उनको रिटायरमेंट दे दी गई। और उन क्यों दे दी गई? क्योंकि उन्होंने अभी पंचायत इलेक्शन कराने से मना कर दिया था कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में, जिससे वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी वो नाखुश हुए थे और उन्होंने ऐसा ऑर्डिनेंस के माध्यम से अपनी शक्ति का प्रयोग करते हुए किया था। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने हाई कोर्ट में केस फाइल किया और बोला कि ऑर्डिनेंस का दुरुपयोग हो रहा है। तो हाई कोर्ट ने उनके पक्ष में निर्णय सुनाया और कहा कि एन रमेश कुमार को पुनः स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के पद पर बिठाया जाए और ये इलीगल है, ऑर्डिनेंस का प्रयोग करके आप किसी इसका टाइम पीरियड नहीं कम कर सकते हैं। तो अभी रमेश कुमार जो है एक कॉन्टेम्प्ट प्ली फाइल करेंगे। कॉन्टेम्प्ट क्या होता है? कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है, कॉन्टेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट होता है, कॉन्टेम्प्ट ऑफ लेजिस्लेचर होता है। तो कॉन्टेम्प्ट मतलब होता है किसी की अवमानना करना, तो यानी कि न्यायालय की अवमानना का केस फाइल करेंगे, क्योंकि न्यायालय ने निर्णय दिया है। अगर ये न्यायालय निर्णय न्यायालय के निर्णय के अनुरूप आंध्र प्रदेश सरकार नहीं कार्य करती है तो जाहिर सी बात न्यायालय के निर्णय की अवमानना हुई, तो ये न्यायालय के निर्णय की अवमानना फाइल करेंगे अगर इस आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट, आंध्र प्रदेश उनको स्टेट इलेक्शन कमिश्नर पद पे पुनः नहीं निर्वाचित करती है तो पुनः नियुक्त नहीं करती है तो। कॉन्टेम्प्ट कितने प्रकार के होते हैं? कॉन्टेम्प्ट दो प्रकार के होते हैं, एक आपका सिविल, एक होता है क्रिमिनल। सिविल का मतलब जैसे सीधी, सिविल का मतलब इस तरह समझिए सामान्य मामलों संबंधी, जैसे कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जो सिविल मामलों मतलब ये है कि जो कोर्ट का कोई न्यायालय का निर्णय है उसको न मानना, ये सिविल कॉन्टेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन क्रिमिनल कॉन्टेम्प्ट क्या होता है, जैसे कि कोर्ट की छवि को धूमिल करना या कोर्ट के फंक्शनिंग में बाधा पहुंचाना, तो ये सब चीज़ें क्रिमिनल कॉन्टेम्प्ट में आ जाता है। तो ये हमने जाना कि न्यायालय की अवमानना कैसे होती है, उसके संबंधित क्या प्रावधान है।
Too many aspirants for M G NREGA jobs. तो ये कर्नाटक संबंधित एक न्यूज़ है। फिलहाल ये समस्या पूरे भारत में लागू हो जाती है कि जैसे कि शहरों से अब रिवर्स माइग्रेशन हो रहा है। सामान्य रूप से राज ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों की तरफ माइग्रेट करते हैं वर्कर्स, लेकिन अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से अपने घरों की तरफ जा रहे हैं। तो शहर सब खाली हो गए हैं और ग्रामीण इलाकों में रोजगार की उतनी संभावना नहीं होती है। ज़्यादातर रोजगार वहाँ पे एम जी नरेगा की वजह से ही होता है। तो अभी उस पर तनाव बढ़ रहा है और एम जी नरेगा में कितनी क्षमता है, जो यहाँ पे शहर गए हैं उस सारे को तो ऑब्जर्व नहीं कर पाएगा। तो ये चुनौती कर्नाटका के संबंध में बताई गई। फिलहाल ये चुनौती पूरे भारतवर्ष के परिप्रेक्ष्य में लागू होती है। अगली news, surge in rescue of wild life during lockdown. तो लॉकडाउन के दौरान वाइल्ड लाइफ यानी वन्य जीवों की काफ़ी रेस्क्यू हुई है, उसमें बढ़ोतरी देखी गई है। तो क्यों क्या हुआ है मामला हम पूरा समझेंगे। जैसे लॉकडाउन हुआ है, लॉकडाउन के दौरान मानव गतिविधियां शहरों में या जो मानव निवास स्थल है वहाँ पर मानव गतिविधियाँ काफ़ी कम हुई हैं। तो जब गतिविधियाँ कम हुई है तो जो आसपास के वन्य जीव थे जो जंगलों में रहते थे सामान्यतः, इतनी कम गतिविधि होने से उन शांत क्षेत्र पाके वो मानव जो है निवास स्थलों में भी प्रवेश किए हैं। जैसे कि टाइगर्स जो है निवास क्षेत्र में आए, बंदर भी काफ़ी संख्या बढ़ने की देखी गई, ऐसे चिड़िया ऐसे पक्षी जो केवल जन सामान्यतः जंगलों में रहते थे वो भी निवास स्थानों पे आए, क्योंकि इतना शांति थी लॉकडाउन की वजह से। तो उनको आभास हुआ कि ये मानव निवास स्थल नहीं होगा या फिर ये हमारे लिए सूटेबल प्लेस है, तो इसलिए उन्होंने शिफ्ट किया। तो इसमें उनको रेस्क्यू किया गया, यानी कि जाहिर सी बात है जब वो मानव निवास स्थान में आएंगे तो मानव ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है, जिससे अंततः ह्यूमन को भी और ह्यूमन एनिमल को दोनों को नुकसान हो सकता है। तो जैसे बंदर हो गए, टाइगर्स हो गए, कुछ अनेक बर्ड्स हो गए, तो इनका काफ़ी केसेस देखने को मिला है कि वो मानव निवास स्थलों में प्रवेश किए हैं, तो उनको काफ़ी रेस्क्यू करने रेस्क्यू भी करने की संख्या बढ़ी गई, ये चीज़ बताया जा रहा है। तो ये ह्यूमन इन्वायरमेंट रिलेशन की बात है, ह्यूमन इन्वायरमेंट या ह्यूमन इकोलॉजी रिलेशन की बात है। Release Varavara Rao Varavara Rao demand former CIC. तो जो पूर्व central election central information commissioner हैं, पूर्व मुख्य सूचना आयुक्त हैं शैलेश गांधी और एम श्री धैर्याचार्युलू, इन्होंने कहा है कि वरवरा राव को रिलीज कर दिया जाए। वरवरा राव ये आपके जो है किससे संबंधित है, ये आपका जो पिछले इनको सम, इनको गिरफ्तार किया गया था भीमा कोरेगांव मामले के संबंध में। भीमा कोरेगांव मामला क्या हमने बात की थी, और ये फॉर्मर सीआईसी यानी मुख्य सूचना आयुक्त हैं। तो मुख्य सूचना आयुक्त के बारे में हम जानेंगे। न्यूज़ तो हम जानते ही हैं, न्यूज़ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मुख्य सूचना आयुक्त कौन होते हैं जानेंगे। आरटीआई एक्ट 2005 में पारित हुआ, उसके तहत ये प्रावधान किया गया था कि कोई भी व्यक्ति को अधिकार है कि वो संबंधित सूचना को किसी पब्लिक अथॉरिटी संबंधित सूचना को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन ये भी तो समझिए जो हो सकता है कि वो, वो ऑफिस सूचना ना दे, तो इस मामले को सुनवाई के लिए अगर वो ऑफिस सूचना नहीं देता है या कोई बाधा बाधा पहुंचती है तो उसकी सुनवाई के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, मुख्य सूचना आयुक्त है। यानी कि जैसे कोई ऑफिस है, जैसे और एक हम उदाहरण तौर पर लेते हैं पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट पे है, आपने उसमें आरटीआई फाइल की कि कितना एक्सपेंडिचर आया इस वर्ष का, लेकिन उन्होंने कोई रिस्पांस नहीं दिया। तो उसके बाद उसके बाद जो सीनियर अथॉरिटी रहेंगे उनके पास आप जाएंगे कि हमने यहाँ पे आरटीआई सूचना फाइल की थी लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिला।
अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो आप सीआईसी यानी मुख्य सूचना आयुक्त के पास केस फाइल कर सकते हैं और वो उस पर जो है कदम उठाएंगे। तो ये चीज़ था आरटीआई को इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे टॉप, टॉप जो है आरटीआई संबंधित सबसे टॉप ऑफिशियल है जो आरटीआई के इन्फोर्समेंट को इंश्योर कराते हैं। सीआईसी मुख्य सूचना आयुक्त के बारे में हमने जाना। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है तीन सदस्यीय समिति के सुझाव पर। तीन सदस्यीय समिति में कौन-कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं और एक कैबिनेट मंत्री कोई भी प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया होता है। तो इन तीनों लोग की समिति जो होती है वो जिस नाम को सुझाव देती है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है Tata Sons to manufacture Sree Chitra Institute test kits. तो श्री चित्रा इंस्टीट्यूट क्या है? ये आपका कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग के लिए किट तैयार कर रही है, इसने पेटेंट किया है। तो आरटी लैम्प टेक्नोलॉजी पर ये बना रही है। आरटी लैम्प का फुल फॉर्म होता है reverse transcriptase loop mediated amplification technology. तो ये टेक्नोलॉजी आरटी लैम्प टेक्नोलॉजी पे जो कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग किट्स बनेंगी ये थोड़ा जल्दी से टेस्ट रिजल्ट दे पाएंगी। तो इसी के संबंध में कोलेब्रेशन किया है टाटा सन्स ने श्री चित्रा इंस्टीट्यूट से, ताकि कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग बढ़ा सकी जाए, टेस्टिंग किट की उपलब्धता बढ़ा जा-, बढ़ाई जा सके। और जब टेस्टिंग बढ़ेगी तो हम जल्दी से केसेस भी जान सकेंगे और उससे रिकवरी रेट भी हमारी अच्छी होगी, हम अच्छे से कोविड से निपट सकेंगे। तो ये चीज़ आपको प्रश्न आ सकता है कि कौन सी अभी कंपनी ने श्री चित्रा इंस्टीट्यूट से या फिर किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से कोलेब्रेशन किया है कि जो है कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग किट को बढ़ाया जाए, तो वो टाटा सन्स आपकी हो जाएगी। Railway set to get back on track. तो रेलवे अभी सामान्य स्थितियों में यानी पूर्ण रूप से शुरू होने की तैयारी कर रही है। जैसे कि आप जान रहे हैं टिकट बुकिंग स्टार्ट ही हो चुकी है और सारे केसेस जो है श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं और भी ट्रेन दो सौ नई ट्रेनें भी बढ़ाई गई। तो अब सामान्य रूप से यानी कि नॉर्मल प्रोसीजर स्टार्ट करने का प्रावधान किया जा रहा है रेलवे के लिए। Bihar ask centre to bear entire cost of scheme. तो बिहार ने सेंटर से कहा है कि जो भी आपका सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं उनकी जो पूरी फंडिंग आप करिए, हमारे पास क्षमता नहीं क्योंकि हमारे जो है इस समय टैक्स कलेक्शंस कम हुए हैं। तो हम देखेंगे यहाँ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स क्या हैं। देखिए जो केंद्र की स्कीम होती है उनको दो भागों में बांटा जा सकता है। एक आपको सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती है। तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम मतलब कि जिसमें कि जो केंद्र की स्कीम है या केंद्र के विषयों पे, जैसे आपका शेड्यूल सेवन में, शेड्यूल सेवन में आपका केंद्र और राज्य शक्तियों का विभाजन है, उसमें स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट है। तो जो स्टेट लिस्ट आपका है वो राज्य, उस पर राज्य विषय बना, राज्य कानून बनाता है। जो सेंट्रल लिस्ट है वो उस पर केंद्र बनाता है। जो स्टेट, जो सेंट्रल लिस्ट में सब्जेक्ट मेंशन्ड है उनके आधारित जो स्कीम होती है उनको सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स कहते हैं। और जबकि जो स्टेट लिस्ट पे आधारित स्कीम्स बनती हैं उनको सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स कहते हैं। जैसे कि वो मतलब ये है कि वो स्कीम तो स्टेट की जिम्मेदारी थी कि बनाए उसको, लेकिन सेंट्रल उसको स्पॉन्सर कर रहा है, यानी कि उसको फंडिंग दे रहा है। तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं इसमें नॉर्मल फॉर्मेट सामान्य राज्यों के लिए सिक्सटी is to forty होता है, यानी कि अगर सौ रुपये का खर्च आएगा तो साठ रुपये केंद्र देगी, चालीस रुपये राज्य देगी। तो जैसे इसमें सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के हम एक दो उदाहरण देख लेते हैं, जैसे एम जी नरेगा हो गया, प्रधानमंत्री आवास योजना हो गई, मिड डे मील योजना हो गई, ये सब आपकी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में आती है।
इसका जो साठ पैसे खर्च आता है वो केंद्र देती है और चालीस पैसे राज्य को वहन करना पड़ता है। तो बिहार अभी कह रही है कि भाई देखिए हमारे पास टैक्स कलेक्शन कम हो चुका है, हमारे पास क्षमता नहीं कि हम चालीस पैसे भी दे सकें, हमें और भी चुनौतियाँ हैं, कोविड से लड़ना है, इसलिए राज्य से उन्होंने राज्य ने केंद्र से निवेदन किया है कि आप पूरा सौ रुपये सौ पैसे इस पर यानी कि सौ परसेंट इसे फंडिंग करिए, नहीं तो हम स्कीम जारी नहीं रख पाएंगे, ये चीज़ बताई है। अगली न्यूज़ एक इंटरव्यू छपा है अश्विनी कुमार जी का, ये पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, इन्होंने माइग्रेंट वर्कर्स को माइग्रेंट वर्कर्स की सिचुएशन को बहुत अच्छे से उकेरा है। तो ये बता रहे हैं कैसे क्या समस्या है। तो इन्होंने बताया है कि जो आंकड़ों के अनुसार हम देखें 2011 के, तो लगभग सैंतीस परसेंट जनसंख्या हमारी प्रवासी प्रवासी माइग्रेंट्स यानी कि जो अपने मूल स्थान से, जन्म स्थान से हटकर कहीं दूसरी जगह पर गए हैं, वो कई कारण हो सकता है, शिक्षा के कारण से, रोजगार के कारण से, या फिर कि शादी विवाह के कारण से। जैसे शादी, जैसे महिलाएं हैं, महिलाओं की शादी होती है तो अपना घर छोड़कर दूसरे घर जाती है, तो यानी कई भी कारण हो सकते हैं। इसमें तीस परसेंट माइग्रेंट्स लगभग पंद्रह से उनतीस वर्ष तक हैं, ये बताए हैं। तो जो बताया कि जो मेल्स हैं वो इंटर स्टेट यानी कि अंतर्राज्यीय प्रवास जो है, यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जो प्रवास है वो मुख्यतः वो मेल्स आधारित होता है, और जो अंतर जनपदीय होता है वो मुख्यतः फीमेल आधारित होता है। क्यों अंतर जनपदीय प्रवास फीमेल आधारित होता है? क्योंकि जो है सामान्यतः शादियाँ एक एक ज़िले से दूसरे ज़िले के मध्य ही होती हैं। तो यानी जो राज्य के अंदर प्रवास होगा, राज्य के अंदर जो माइग्रेशन होगा वो सामान्यतः उसमें महिलाएं ज़्यादा माइग्रेट करती हैं, क्योंकि अपने मूल घर से वो अपने ससुराल जाती हैं। तो यानी कि शादी होती है किसी आसपास के ज़िले में, तो अंतर जनपदीय माइग्रेशन फीमेल डोमिनेटेड है, जबकि इंटर स्टेट माइग्रेशन जो है आपका अंतर्राज्यीय माइग्रेशन ये मेल डोमिनेटेड है, क्योंकि मेल ज़्यादा जाते हैं जॉब्स के लिए या दूसरे स्टेट्स में पढ़ाई के लिए, ये सब चीज़ देखी गई है। और बता रहे हैं कि जैसे इस समस्या का जो अभी देखा आपने किस तरह माइग्रेशन समस्या चल रही है, ये तो इसकी इन्होंने सुझाव बताया क्या है। तो इन्होंने कहा कि जो inter state migrant worker workman regulation of employment and condition of service act उन्नीस सौ उन्यासी है, तो एक अधिनियम बनाया गया है कि माइग्रेशन को कैसे रेगुलेट किया जाए। तो कह रहे हैं इसको थोड़ा सा और जो है इंक्लूसिव बनाना चाहिए कि माइग्रेशन माइग्रेंट वर्कर्स की स्थिति को अच्छे से कंट्रोल कर सके, उस पर रेगुलेट कर सके, और माइग्रेंट वर्कर्स का राइट और इसमें बढ़ाना चाहिए। इन्होंने एक बात और कही है कि नेशनल माइग्रेंट वर्कर कमीशन यानी राष्ट्रीय प्रवासी मजदूर आयोग के गठन किया जाए जो इन प्रवासी मजदूरों से संबंधित समस्याओं को डील करे। और बात बताई है कि जैसे जो भी माइग्रेंट्स आते हैं उनको जो भी लौट रहे हैं उनको स्किल ट्रेनिंग दी जाए, यानी कि उनको कुछ गुण सिखाए जाए जिससे वो अपने इनकम को बूस्ट कर सकें, इनकम बढ़ा सकें। और बोले हैं कि जैसे जो राज्य, जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश का एक मजदूर है वो दिल्ली में जाके रहता है, तो ऐसा प्रावधान किया जाए कि इसको दिल्ली में भी वोटिंग करने का अधिकार रहे। जब वोटिंग करने का अधिकार मिलेगा तो दिल्ली सरकार को वो प्रभावित करेगा, तो दिल्ली सरकार की जो सुविधाएं होंगी वो उसके दिल्ली सरकार चाहेगी कि ये वो समझेगी हमारा वोटर है, तो उसकी बेहतरी के लिए भी स्कीम्स जो फार्मूलेट करेगी। तो ये सब उन्होंने सुझाव दिए हैं। और बताएं जैसे जैम ट्रिनिटी है, जनधन, आधार और मोबाइल तीनों का जो त्रि, त्रिगुट है, इसका प्रयोग करते भी काफ़ी स्कीम्स को माइग्रेंट वर्कर्स को फ़ायदा पहुंचाया जा सकता है।
और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम यानी जो भी राशन वितरण है, ये पूरा one one nation one ration card जो बात चल रही है, यानी पूरे राज्य, पूरे राष्ट्र भर में इसको विस्तारित कर दिया जाए ताकि कहीं भी माइग्रेंट वर्कर्स उसका फ़ायदा ले सके। और नरेगा जॉब कार्ड जो बनाए जाते हैं वो केवल राज्य तक न सीमित रहें, जैसे उत्तर प्रदेश का नरेगा मजदूर है, अगर उसके पास नरेगा जॉब कार्ड है तो जाके तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में भी जॉब कर सके, उसके लिए अलग जो है नरेगा का जॉब कार्ड ना बनाने की आवश्यकता हो। तो इन सबसे माइग्रेंट वर्कर्स की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी, ये सुझाव दे रहे हैं। तो काफ़ी अच्छा इंटरव्यू, आपको भी काफ़ी इससे चीज़ सीखने को मिला होगा आशा करता हूँ। अगली न्यूज़ है cyclone brewing in Arabian Sea. तो जैसे कि मानसून सत्र से प्रारंभ होने वाला है, एक जून से केरला मानसून आ जाता है, लेकिन अभी देखिए एक जून हो गया है, कोई भारी वर्षा केरला में नहीं आई है। तो इसका कारण ये बताया जा रहा है आईएमडी में कि जो है एक चक्रवात जो है जन्म ले रहा है अरेबियन सी में, तो जो संभवतः गुजरात और महाराष्ट्र में टकराएगा जून तीन जून के लगभग, उसके बाद ही मानसून आएगा। तीन चीज़ बताई जा रही है। Friend turned foes the Oli problem. तो भारत नेपाल संबंध में एक आर्टिकल है ये, तो इसमें बताया गया है कैसे जो के के पी शर्मा ओली वर्तमान में नेपाल के प्रधानमंत्री हैं, पहले भारत के प्रबल समर्थक थे और कैसे वो बदल जाते हैं। अब इस समय सबसे जो है भारत के विपक्षियों में, भारत के ना पसंद करने वालों की श्रेणी में सबसे प्रथम के पी शर्मा ओली। तो कैसे क्या हुआ, तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव बताया जा रहा है। तो बताया जा रहा है कि जब पहले सुशील कोइराला प्रधानमंत्री थे वहाँ के, तो नेपाली कांग्रेस के वो लीडर थे, तो उसके बाद ही के पी शर्मा ओली विपक्ष में भी थे, तो वो भी काफ़ी समर्थन करते थे। लेकिन जो क्या हुआ, सुशील कोइराला को उन्होंने चुनाव में चुनौती दी और उसके, उसके बाद जब सुशील कोइराला को हरा दिया तो नेपाल जो भारत है, भारत में फिर 2015 में कैसे मधेसी लॉकडाउन हुआ, वहाँ पे मधेसी वहाँ पे आंदोलन हो रहा था, तो कैसे भारत ने सप्लाई चेन कट कर दी थी, यानी जो नेपाल में सप्लाई होती है मोस्टली इंडिया से होके जाती है। तो इंडिया ने तनाव डालने के लिए यहाँ मधेसी क्या है, वहाँ पे एक मधेसी एक कम्युनिटी पाई जाती है जो मुख्यतः भारत से माइग्रेट करके गई है, तो मूलतः वो भारतीय हैं, वो जाके नेपाल में निवास कर रहे हैं, तो मधेसी जातियाँ हैं वहाँ पे। तो भारत ने जो नेपाल का नया संविधान हो रहा था उसमें मधेसियों को उचित अधिकार मिले, इसके लिए भारत ने वहाँ पे सप्लाई चेन कट कर दिया था ताकि नेपाल की सरकार पर दबाव बनाया जा सके और मधेसियों को उचित अधिकार दिया जा सके। तो इससे एंटी इंडिया सेंटीमेंट वहाँ पे पनपा और उसके बाद जो वहाँ पे इसी एंटी इंडिया सेंटीमेंट के आधार पर चुनाव लड़ते हुए के पी शर्मा ओली विजय जो है जी जो है जीत गए थे। तो जब ने भारत ने सप्लाई चेन काट दी थी तो चाइना ने उत्तर की तरफ से हिमालय को क्रॉस करते हुए सप्लाई की थी नेपाल को। तो उसी समय चाइना ने इस मौके को फ़ायदा उठाते हुए नेपाल से रिश्ते अपने सुधार लिए थे, क्योंकि भारत का मतलब उसका उस पॉइंट का लेवरेज उठाया था। तभी से के पी शर्मा ओली जो है एंटी इंडिया स्टैंड पे अभी अपनी पॉलिटिक्स करते हैं। तो ये चीज़ बताई जा रही है। और अभी समस्या आप समझ ही रहे हैं क्या हुआ है, तो भारत नेपाल में काला पानी विवाद काफ़ी जो है झगड़े की जड़ बना हुआ है और नेपाल ने नया मानचित्र जारी किया है, उसको वो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देने जा रहा है। तो ये चीज़ें हमने बात की इसमें।
Army rejects a video of stand up with China. तो एक जैसे कि आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है जिसमें कि इंडियन आर्मी पर्सनल्स जो है का भीड़ में खड़े हुए हैं और पत्थर इकट्ठा करके दूसरी तरफ फेंक रहे हैं और जो है एक आर्मी, चाइनीज आर्मी व्हीकल है उस पर मार भी रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं। तो ये चीज़ दिखाई तो इंड-, उसने इंडियन आर्मी ने बोला है कि वीडियो उचित नहीं है, ये वीडियो सही नहीं है, ये आ-, इस फेस ऑफ की वीडियो नहीं पहले की कभी की होगी, तो इसको रिजेक्ट किया है ताकि तनाव ना बढ़े, लोगों में सेंटीमेंट ना जाए, ये चीज़ बताई जा रही है। अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है Trump postpone G seven summit seeks to expand list of invitees. तो जैसे कि जी सेवन समिट हमने कल बात की थी, क्या है ये डेवलप्ड नेशन, सात डेवलप्ड नेशंस का एक समूह है जिसमें आपका कौन-कौन आता है, USA, Canada, Germany, Britain, Italy, France, Japan. तो इसमें पहले ही जिस जी एट होता था जिसमें रूस भी शामिल था, लेकिन 2014 में जब रूस ने क्रीमिया को अपने अधिकार में कर लिया था उसके बाद ही रूस को वहाँ जी एट से हटा दिया गया था और ये कम जी सेवन हो गया। तो अभी जी सेवन का जो हेड है वर्तमान में 2020 के लिए जो हेड है वो यूएसए है। तो यूएसए की जिम्मेदारी होती है इस साल की जी सेवन की मीटिंग कराते हुए, लेकिन कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है तो कोई मिलने को मीटिंग को तैयार नहीं। जैसे कल हमने बात की थी जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल ने मना कर दिया था। तो अभी जो है ट्रंप ने कहा है कि हम इसको जी सेवन मीटिंग को कुछ दिन के लिए टाल देते हैं और इन्होंने इच्छा जाहिर की है कि हम नए सदस्यों को भी शामिल करेंगे, यानी कि पार्टिसिपेट कराएंगे। ये अभी स्पष्ट नहीं है कि ये परमानेंट मेंबर बनाना चाहते हैं, केवल केवल ऑब्जर्वेशन मेंबर बनाना चाहते हैं। तो इनकी इच्छा है कि India, Russia, South Korea, Australia, इनको सबको भी शामिल किया जाए, बुलाया जाए मीटिंग में। उद्देश्य क्या है, ये चाइना को काउंटर करना चाहते हैं, तो यानी कि चाइना के खिलाफ सबको एक करना चाहते हैं ट्रंप। तो आप जैसे जानते होंगे इस समय यूएसए चाइना वार चल रहा है, तो उस जी सेवन को भी एंटी चाइना बनाना चाहते हैं। अगली news talks with US futile says new Iran speaker. तो ईरान में नए स्पीकर जो है उन्होंने पद ग्रहण किया है, तो बता रहे हैं कि यूएसए के साथ नरमी से बात करने से ये बहुत खतरनाक हो सकता है, ये उचित कदम नहीं है। तो इन्होंने बात की, यानी कि एंटी यूएस स्टैंड लिया है एज यूजुअल वहाँ पे जैसे होता है। Trump's move will hurt US more than China. तो जैसे कि आप जानते हैं कि बीजिंग ने जैसे हांगकांग के लिए नया सुरक्षा कानून लागू किया है, तो उसके बाद ही जो है हांगकांग पे जो ट्रेड संबंधी रिलैक्सेशन था यूएसए का, उसने अपना ट्रेड सैंक्शंस लगा दिए हैं हांगकांग पर भी, क्योंकि कहा कि जब चाइना यूएसए हांगकांग को चाइना जैसा ही व्यवहार करेगा तो हम भी चाइना जैसे व्यवहार करेंगे उसमें, जिसको हमने उसे विशेष छूट दी थी हांगकांग को, उसको अब वापस ले लेते हैं। तो वही चीज़ बता रहे हैं जो बीजिंग ने कहा है कि जो ये सैंक्शन है चाइना से ज़्यादा यूएसए को नुकसान पहुंचाएगा, ये बात बताई गई है। ये थी। और अगली हमारी महत्वपूर्ण न्यूज़ है Bengal's grand old building bear the brunt of Amphan. तो एम्फान चक्रवात जैसे पश्चिम बंगाल में जो है लैंड किया हुआ था तो काफ़ी प्रभावित हुआ उससे। तो बताया जा रहा है कुछ जो है हमारा, जैसे वहाँ पे एक ट्रस्ट है Indian National Trust for Art and Cultural Heritage, INTACH इसे बोलते हैं। तो जो भी आपका हमारा जो ये हेरिटेज वहाँ पे बिल्डिंग्स हैं, पुरानी बिल्डिंग्स हैं और जो भी हमारा आर्किटेक्चर आर्किटेक्चरल मॉन्यूमेंट्स हैं, तो उनको भी काफ़ी क्षति पहुँची है। जैसे कि आप चित्र में देख रहे होंगे सेंट एंड्रयूज चर्च है, तो वहाँ का जो वेदर कुक टॉप, वेदर कॉक का टॉप होता है, यानी कि वहाँ का जो ऊपर का ऊपर का जो सबसे इमारत के सबसे ऊपर जो रखा रहता है वो टूट गया है। और हुगली इमामबाड़ा में देखिए दो मीनारें थी, एक मीनार आप देखे होंगे तो गिर गई है। तो ऐसे कुछ और उनको मॉन्यूमेंट्स को क्षति पहुँची थी चीज़ बताया जा रहा है। और इनको इनको रिवाइवल करने में एक साल से भी ज़्यादा समय लग सकता है, चीज़ बताई जा रही है। Rare scorpion fish found in Gulf of Mannar. तो गल्फ ऑफ मन्नार में एक स्कॉर्पियन फिश पाई गई है। स्कॉर्पियन मतलब होता है बिच्छू, यानी बिच्छू की जैसे फिश पाई जा रही है। तो क्यों इसको स्कॉर्पियन फिश नाम दिया गया है? क्योंकि इसके टेल में एक जो है टॉक्सिन पाया जाता है, एक जहर जैसा पाया जाता है। उसको अगर टेल मतलब अगर टेल से किसी को डस ले तो उसमें जहर चला जाता है, जैसे बिच्छू का जहर होता है, और उसको काफ़ी दर्द करता है और इसे खाने से आदमी की मौत भी हो सकती है। तो ये चीज़ बताई गई है। तो स्कॉर्पियन फिश कहाँ पाई गई? Gulf of Mannar. Gulf of Mannar कहाँ है ये आप देखेंगे तो जो भारत और गल्फ ऑफ मन्नार आप कहाँ है, आपको ये चीज़ जानना है। जो भारत और श्रीलंका का जोड़ने वाला राम राम सेतु, जिसको जो हिंदू माइथोलॉजी अकॉर्डिंग राम सेतु कहा जाता है, तो उसी के दक्षिण में देखेंगे आप तो भारत और श्रीलंका के बीच में जो खाड़ी देश खाड़ी है वो उत्तर में पाक स्ट्रेट है और नीचे गल्फ ऑफ मन्नार। तो गल्फ ऑफ मन्नार की ज्योग्राफी लोकेशन भी इंपॉर्टेंट जाती है। ये संबंधित था आज हमारे न्यूज़पेपर डिस्कशन से। अब हम इससे संबंधित प्रश्नों की तरफ चलेंगे। प्रश्न हमारे कुछ इस प्रकार हैं। मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, तीन सदस्यीय समिति, ए व बी दोनों मिलकर। किस प्राइवेट कंपनी ने सर्वप्रथम अंतरिक्ष में मानव भेजने का महारत हासिल किया है? New Space India Limited, SpaceX, Virgin Orbit, उपर्युक्त सभी ने मिलकर संयुक्त रूप से। हाल ही में किस कंपनी ने चित्रा लैब के साथ आरटी लैब आधारित सार्स कोविड नाइन्टीन टू के लिए टेस्टिंग किट बनाने की सहभागिता की है? Tata Sons, Reliance India Limited, Mahindra and Mahindra या उपर्युक्त सभी। तो ये थी हमारी आज की न्यूज़ पेपर डिस्कशन। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.